हेलो, सोना यानी अच्छी नींद लेना मनुष्य के स्वास्थ्य के लिए बहुत ही आवश्यक है, लेकिन अगर सोना सही दिशा में हो तो वह और भी ज़्यादा लाभकारी हो जाता है। और आज हम वैल्यू ऑफ Nature में सोने की सही दिशा के बारे में चर्चा करेंगे कि हमें किस दिशा में सिर रखकर सोना चाहिए। यह तो सभी जानते हैं कि सौर जगत ध्रुव के आकर्षण पर आश्रित है। ध्रुव उत्तर दिशा में है। यदि कोई व्यक्ति दक्षिण दिशा की ओर पांव करके यानी कि ध्रुव की तरफ को सिर करके सोएगा तो ध्रुवाकर्षण के कारण पेट में पड़ा हुआ भोजन पचने पर जिसका अनुपयोगी अंश मल के रूप में नीचे की ओर जाता है, वह ऊपर की ओर गतिशील हो जाएगा। इससे हृदय और मस्तिष्क पर बुरा प्रभाव पड़ेगा, जिससे मस्तिष्क में रक्त संचार कम होगा। इसके विपरीत यदि हम उत्तर दिशा की ओर पांव करके सोएंगे, अब हम इसके विपरीत सोते हैं, यानी कि यदि हम उत्तर दिशा की ओर पांव करके सोएंगे तो मैग्नेटिक प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग भोजन का परिपाक ठीक होगा, नींद भी बढ़िया आएगी। निंद्रा के बाद अपने आप को स्वस्थ अनुभव करेंगे। क्यों? क्योंकि ध्रुव आकर्षण सिद्धांत के अनुसार दक्षिण से उत्तर की ओर चल रहा विद्युत प्रवाह हमारे मस्तिष्क से आते हुए पांव के रास्ते से निकल जाता है और व्यक्ति की आयु बढ़ जाती है। हिंदू शास्त्र में दक्षिण की दिशा को यम अर्थात मृत्यु का स्थान कहा जाता है और दक्षिण की तरफ को पांव करके सोने से आयु घटती है। पूर्व दिशा में सोने से एकाग्रता बढ़ती है, जिससे हम अपने कार्य में सफल हो जाते हैं। पूरब दिशा से सूर्य निकलने की वजह से इसे जीवनदायी दिशा माना जाता है और इस दिशा में सिर करके सोना धार्मिक दृष्टि से बहुत ही शुभ माना जाता है। मान्यता यह है कि पूरब की ओर सिर करके सोने से देवताओं का आशीर्वाद प्राप्त होता है और बच्चों से लेकर बड़ों तक सबके लिए पूर्व दिशा में सोना अच्छा माना जाता है। पूर्व दिशा में सोने से एकाग्रता बढ़ती है, जो सबके लिए ही आवश्यक है। घर के ईशान कोण में बेडरूम के बजाय स्टडी रूम होना चाहिए, अर्थात ईशान कोण में हस्बैंड वाइफ को सिर करके नहीं सोना चाहिए। अब तो आपको पता ही चल गया होगा कि पूरब और दक्षिण को सिर करके सोना अच्छा होता है।
अब अगर आपको हमारी ये जानकारी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। ऐसी ही और जानकारी लेकर फिर हाजिर होंगे। तब तक खुश रहें, स्वस्थ रहें और हमारे चैनल से जुड़े रहें। Thank you.